सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल steno Hindi dictation को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की typing dictation की स्पीड है पचास शब्द प्रति minute. Okay, let's start. Dictation शुरू होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। जिस व्यक्ति के विरुद्ध वारंट जारी किया गया है कॉमा उसके गिरफ्तार होने पर प्रक्रिया डैश। जब गिरफ्तारी के वारंट का निष्पादन उस जिले से बाहर किया जाता है जिसमें वह जारी किया गया था, तब गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को कॉमा उस दशा के सिवाय जिसमें वह न्यायालय जिसने वह वारंट जारी किया गिरफ्तारी के स्थान से तीस किलोमीटर के अंदर है या उस कार्यपालक मजिस्ट्रेट या जिला पुलिस अधीक्षक या पुलिस आयुक्त से जिसकी अधिकारिता की स्थानीय सीमाओं के अंदर गिरफ्तारी की गई थी कॉमा अधिक निकट है कॉमा या धारा इकहत्तर के अधीन प्रतिभूति ले ली गई है कॉमा ऐसे मजिस्ट्रेट या जिला अधीक्षक या आयुक्त के समक्ष ले जाया जाएगा। Full stop paragraph. उस मजिस्ट्रेट द्वारा प्रक्रिया जिसके समक्ष ऐसे गिरफ्तार किया गया व्यक्ति लाया जाए डैश। यदि गिरफ्तार किया गया व्यक्ति वही व्यक्ति प्रतीत होता है जो वारंट जारी करने वाले न्यायालय द्वारा आश्रयित है, तो ऐसा कार्यपालक मजिस्ट्रेट या जिला पुलिस अधीक्षक या पुलिस आयुक्त उस न्यायालय के पास उसे अभिरक्षा में भेजने का निर्देश देगा। पैराग्राफ। परंतु यदि अपराध जमानवीय है और ऐसा व्यक्ति ऐसी जमानत देने के लिए तैयार और रजामंद है जिससे ऐसे मजिस्ट्रेट कॉमा जिला अधीक्षक या आयुक्त का समाधान हो जाए या वारंट पर धारा इकहत्तर के अधीन निर्देश पृष्ठांकित है और ऐसा व्यक्ति ऐसे निर्देश द्वारा अपेक्षित प्रतिभूति देने के लिए तैयार और रजामंद है, तो वह मजिस्ट्रेट कॉमा जिला अधीक्षक या आयुक्त यथास्थिति ऐसी जमानत या प्रतिभूति लेगा और बंधपत्र उस न्यायालय को भेज देगा जिसने वारंट जारी किया था। पैराग्राफ। परंतु यह और कि यदि अपराध अजमानवीय है तो धारा चार सौ सैंतीस के उपबंधों के अधीन रहते हुए मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के लिए या उस जिले के जिसमें गिरफ्तारी की गई है सेशन न्यायाधीश के लिए धारा अठहत्तर की उपधारा दो में निर्दिष्ट जानकारी और दस्तावेजों पर विचार करने के पश्चात ऐसे व्यक्ति को छोड़ देना विधिपूर्ण होगा। Full stop paragraph. इस धारा की कोई बात पुलिस अधिकारी को धारा इकहत्तर के अधीन प्रतिभूति लेने से रोकने वाली न समझी जाएगी। Full stop paragraph. उद्घोषणा और कुर्की। पैराग्राफ। फरार व्यक्ति के लिए उद्घोषणा डैश यदि किसी न्यायालय को चाहे साक्ष्य लेने के पश्चात या लिए बिना यह विश्वास करने का कारण है कि कोई व्यक्ति जिसके विरुद्ध उसने वारंट जारी किया है कॉमा फरार हो गया है कॉमा या अपने को छिपा रहा है, जिससे ऐसे वारंट का निष्पादन नहीं किया जा सकता, तो ऐसा न्यायालय उससे यह अपेक्षा करने वाली लिखित उद्घोषणा प्रकाशित कर सकता है कि वह व्यक्ति विनिर्दिष्ट स्थान में और विनिर्दिष्ट समय पर कॉमा जो उस उद्घोषणा के प्रकाशन की तारीख से कम से कम तीस दिन पश्चात का होगा कॉमा हाजिर हो। Full stop paragraph. उद्घोषणा निम्नलिखित रूप से प्रकाशित की जाएगी डैश पैराग्राफ। वह उस नगर या ग्राम के कॉमा जिसमें ऐसा व्यक्ति मामूली तौर पर निवास करता है कॉमा किसी सहज दृश्य स्थान में सार्वजनिक रूप से पढ़ी जाएगी। पैराग्राफ। वह उस गृह या वास स्थान के कॉमा जिसमें ऐसा व्यक्ति मामूली तौर पर निवास करता है, कॉमा किसी सहज दृश्य भाग पर या ऐसे नगर या ग्राम के किसी सहज दृश्य स्थान पर लगाई जाएगी। पैराग्राफ। उसकी एक प्रति उस न्याय सदन के किसी सहज दृश्य भाग पर लगाई जाएगी। पैराग्राफ। यदि न्यायालय ठीक समझता है तो वह यह निर्देश भी दे सकता है कि उद्घोषणा की एक प्रति उस स्थान में कॉमा परिचालित किसी दैनिक समाचार पत्र में प्रकाशित की जाए जहां ऐसा व्यक्ति मामूली तौर पर निवास करता है। Full stop paragraph. उद्घोषणा जारी करने वाले न्यायालय द्वारा यह लिखित कथन कि उद्घोषणा विनिर्दिष्ट दिन उपधारा दो के खंड एक में विनिर्दिष्ट रीति से सम्यक रूप से प्रकाशित कर दी गई है, कॉमा इस बात का निश्चायक साक्ष्य होगा कि इस धारा की अपेक्षाओं का अनुपालन कर दिया गया है और उद्घोषणा उस दिन प्रकाशित कर दी गई थी। Full stop stop. दोस्तों, Dictation की प्रैक्टिस लगातार करते रहिए जिससे आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को बढ़ा सकें। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ इसको लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। Thank you so much.